Realme का मार्केट शेयर क्वार्टर फोर 2021 में 17% था और क्वार्टर फोर 2022 तक ये सिर्फ 8% ही रह गया। Realme इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रांड है और इसने 20 मिलियन यूनिट सोल्ड किए थे पिछले साल। तो फिर ऐसा क्या हुआ जो Realme का डाउनफॉल आ गया? मई 4, 2018 को ओप्पो के फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट स्काईली ने Realme की शुरुआत की थी। Realme सब्सिडरी है बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स की। इसकी और भी सब्सिडरीज हैं जैसे कि ओप्पो, वीवो, आईकू और वन प्लस। Realme जाना जाता है लो रेंज में value for money performance centric smartphone बनाने के लिए। 2018 में ओप्पो फोकस करता था प्रीमियम कैटेगरी पे और लो कैटेगरी पे Xiaomi का डोमिनेंस था। Realme Xiaomi का सबसे बड़ा कंपेटिटर बना। Xiaomi अपनी marketing most selling smartphone brand बोल के करता है, वहीं Realme अपनी marketing India's fastest growing brand बोल के करता है। तो इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग स्मार्टफोन होने के बाद भी इसका मार्केट शेयर 17 से 8% पे कैसे गिर गया? दरअसल Realme जाना जाता है वैल्यू फॉर मनी अच्छी परफॉर्मेंस वाले स्मार्टफोन के लिए, जिसमें मार्जिन काफ़ी कम होता है। तो Realme का मार्केट शेयर तो काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन प्रॉफिट उतना जनरेट होता नहीं था। तो Realme ने प्रॉफिट जनरेट करने के लिए प्रीमियम स्मार्टफोन्स पर फोकस करना शुरू किया। Realme ने काफ़ी सारे स्मार्टफोन लॉन्च किए, Realme X50, X2 Pro और भी बहुत सारे स्मार्टफोन्स इस कैटेगरी में लॉन्च किए। Xiaomi ने ऐसा कभी नहीं किया। Xiaomi ने इंडिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ बजट कैटेगरी पे फोकस किया। जो Realme की ऑडियंस है वो बहुत ही ज़्यादा लो पेइंग होती है और जब उनके पास पैसे आते हैं तो वो किसी भरोसे वाले या फिर अच्छे यूआई वाले स्मार्टफोन्स पे शिफ्ट कर जाते हैं, जैसे कि सैमसंग या वन प्लस। पर Realme budget segment से हटकर प्रीमियम सेगमेंट पर फोकस ज़्यादा करने लगा। Realme की जो सबसे पॉपुलर सीरीज़ है नंबर सीरीज़, उसके जो पहले स्मार्टफोन होते हैं, बेस वेरिएंट का स्मार्टफोन होता है, वो 9 से 13 हज़ार के बीच में होता है और जो हाई वेरिएंट का स्मार्टफोन होता है वो 14 से 18 हज़ार के बीच में होता है। लेकिन अब जो Realme के नंबर सीरीज़ के स्मार्टफोन्स आए हैं, जैसे Realme 10 या Realme 11, उसका बेस वेरिएंट ही 20 हज़ार से ऊपर का है, तो ये उतनी अच्छी वैल्यू क्रिएट कर नहीं पाता है। Xiaomi ने आज तक कॉस्ट कटिंग के लिए अपनी मार्केटिंग जो है वो कभी किसी बड़े पर्सनालिटी से नहीं करवाई। करवाई भी तो एक बार ब्रांड वैल्यू बन जाने के बाद उसे बंद कर दिया। लेकिन Realme ने अपनी मार्केटिंग के लिए बड़े स्टार्स को हायर किया, जिसकी वजह से खर्चा बढ़ गया और स्मार्टफोन्स उतने वैल्यू फॉर मनी रहे ही नहीं। प्लस Realme जाना जाता है परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन्स के लिए, लेकिन उसमें भी प्रॉब्लम आ गई क्योंकि महंगे फ़ोन्स में भी इन्होंने मीडियाटेक का प्रोसेसर्स यूज़ करना शुरू कर दिया। मीडियाटेक के जो प्रोसेसर्स हैं वो एंटरू बेंचमार्क पे अच्छा परफॉर्म करते हैं स्नैपड्रैगन के बराबर ही, लेकिन लॉन्ग रन में उनमें हीटिंग इश्यूज आ ही जाते हैं। क्वालकॉम के प्रोसेसर जो हैं वो अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड होते हैं और तो और क्वालकॉम की एक ब्रांड वैल्यू भी है कि आप इस पर आंख बंद करके भी भरोसा कर लेते हो। Even in high end phones Realme Qualcomm के प्रोसेसर्स यूज़ करता ही नहीं है और ये एक Realme का बहुत बड़ा डाउन पॉइंट है। इसलिए Realme का मार्केट शेयर 17% से सीधा 8% पे गिर गया। आपको क्या लगता है क्या रीज़न होगा Realme के डाउनफॉल का? कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय। तब तक के लिए लाइक कर दो इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को।